क्या गद्धे भी किसी की किसमत को बदल सकते हैं जी हाँ उत्तरप्रदेश के बलिया जन्पद में लगने वाले दर्द्री मेले में प्रतिवर्ष परसुओं का मेला भी लगता है जिनमें हर नसल के गद्धे भी आते हैं गद्धों के इस मेले में बिहार, पश्चिम बंगाल, मद्परदेश और नेपाल से भी ब्यापारी आते हैं यहाँ पर 10,000 से लेकर 50,000 तक के गद्धे बिखते हैं इस मेले की सबसे खास बात यह है कि गद्धों के इस मेले में धोबी समाज के लोग पंचायत के जरीए अपने बच्चों की शादियां भी ते करते हैं समाज के बुजर्ग इन मुलाकातों में खासी एहमियत रहते हैं यानि गधों के मेले के जरीए दो इनसानों का भी मेल होता है यहां पर पेस है हमारी ये खास रिपोर्ट रिवु मुनी के शिश्य दरदर मुनी के नाम पर लगने वाला ये ददरी मेला काफी पौराणिक है जो लगभग डेड़ माँ चलता है ये मेला बहुत से लोगों को बहुत कुछ देता होगा लेकिन एक विशेश जाती यानि धोबी समाज के लोगों को साल भर बेशबरी से इस मेले का इंतजार रहता है क्यूंकि उनके लिए यह केवल मेला नहीं बलकि दो परिवारों का मेल भी है धोबी जाती के लोग इस मेले में गदहों की क्रय विक्री के साथ अपने हिसाब से लड़के लड़कियों की शादी भी इसी मेले में तै करते हैं जो इनके लिए एक परमपरा है जिसको निभाना इनकी मजबूरी ही नहीं जरूरत भी है मेली की रोनक को जरा गौव से देखिए खरीद विक्री तो हो ही रही है साथ में लोग बैठकर शादियां भी तै कर रहे हैं कहीं शादी के काड़ पर निमंतर लिखे जा रहे हैं तो कहीं शादिया तै की जा रही है सही माइने में इनके समुदाय के लिए ये मेला मेला नहीं बलकि दो परिवारों का मिलन है उपियोगता के आधार पर भले ही इस तरह के मेले का अस्तित पर संकट बन रहे हो लेकिन सही माइने में ये धोबी समाच के लिए मेला केवल क्रेविक्री का माध्यम नहीं बलकि अपनी पहशान के साथ अपनी परंपरा को भी बचाए हुए है अज धीरे धीरे परंपराएं समाप्त होती जा रही है जरूरत है इनको सहेजने की सवारने की जो बलिया में कहीं न कहीं इस मेले में नजर आ रही है भले आज आधुनिक्ता की दोड़ में हम कितनी ही दूर क्यों न भागें लेकिन जो पराडिक परंपराएं हैं जो समाज से समाज को जोड़ने का काम करती है उसे नहीं भूलना चाहिए कि僕 ददद्री मेला में आते हैं और यहां परити घदाओं का जाता है यह पर अपने घर सब तaining इत तक हमे आता है लुए पर पर घित rainbow ourselves कándा इट इराएं हैं हैं एट्यपियर्यार कारते हैं साथजी भी तो हुए होते हैं या एकाना देस करता है CIV इंडिया नीज के लिए बलिया से अखिलेश हसानी की रिपोर्ट